अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Lobia Chicken, वो भी शोरबे वाला। बहुत ही ज़बरदस्त बनता है, बहुत ही मज़े का। गर्मियों में तो ये बहुत मज़े का लगता है, आम दिनों में भी लगता है, मगर गर्मियों में मैं हमेशा ही अमूमन बहुत बनाती हूँ। तो मैंने सोचा मैं अपनी रेसिपी शेयर करती हूँ। इसको बोनलेस के साथ भी बना सकते हैं और विद बोन भी बना सकते हैं चिकन में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। शुरू में हम लेंगे चार खाने के चम्मच तेल और तीन बड़ी मीडियम साइज़ की प्याज। इसको हमें सिर्फ लाइट पिंक करना है, ब्राउन नहीं करना है। और तीन बड़े साइज़ के टमाटर लिए और एक Hari mirch ऐड करेंगे। जब टमाटर प्याज सब सॉफ्ट हो जाएगा, इसे हम निकाल लेंगे और इसे पीस लेंगे अलग और एक साइड पे रख देंगे। इसे निकाल लिया, अभी हमने इसे पीस लिया। अब उसी पैन में हमने आधा कप Oil लिया। आप चाहें तो ज़्यादा ले सकते हैं, मैंने आधा कप से भी कम ही लिया था, मगर मैंने एक शोरबे के लिहाज से सही लिया था। अब इसमें एक बड़ा खाने का चम्मच Adrak lehsan का पेस्ट शामिल करूँगी। जब इसका कच्चापन दूर हो जाएगा, इसकी खुशबू आने लगेगी, तो आधा किलो से भी ज़्यादा बोन के साथ और बोनलेस चिकन दोनों मिक्स थी इसमें, तो मैंने आधा किलो से भी एक किलो के हिसाब से ये चिकन होगी, विद बोन भी थी और बोनलेस चिकन भी थी। इसको मैंने अच्छा सा भुना। जब इसका कलर चेंज हो जाए, ये देखिए कलर चेंज हो जाएगा, तो फिर हम इसमें शामिल करेंगे दो Chicken cube. दो Chicken cube इसलिए शामिल कर रही हूँ क्योंकि हम इसमें सॉल्ट ऐड ही नहीं करेंगे, क्योंकि Chicken cube में ख़ुद इतना सॉल्ट होता है। और हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें हल, Haldee शामिल की। उसके बाद Chicken cube के बाद उसके बाद मैंने दो बड़े ज़ीरे खाने के चम्मच Zeera पाउडर यानी Cumin powder लिया। मसाले की रेसिपी जो डिस्क्रिप्शन में मैं क्वांटिटी लिख दूँगी। अब ये मैंने हाफ़ टी स्पून Garam Masala, अब ये है Laal mirch, ये मैंने हाफ़ टी स्पून लिया क्योंकि हमने Hari मिर्चें भी पीसी थी। आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं अपनी क्वांटिटी के हिसाब से, आप कितना स्पाइस पसंद करते हैं। अब Degilaal mirch, मेरे पास पपरिका यहाँ होती है तो मैंने Paprika powder एक खाने का चम्मच कलर के लिए ऐड किया, आप Degilaal mirch ऐड कीजिएगा। और इसे अच्छा सा भूना मैंने। और जो हमने टमाटर और प्याज Hari mirch का पेस्ट बनाया था वो शामिल किया, उसको अच्छा सा भूना। अब ये Hari mirch ऐसी खुशबू के लिए शामिल कर दी, इसके सीड्स मैंने रिमूव कर दिए थे। अब इस जिसमें हम ये मस पानी ऐड किया, जितना चाहे आपको शोरबा रखना हो। फिर हम इसे थोड़ी देर के लिए कुक होने के लिए रख देंगे, दो से तीन मिनट, ताकि इसका जो रोगन है वो ऊपर आने लगे।
दो से तीन मिनट के बाद देखें कलर इसका अच्छा हो गया। अब ये दो कप मैंने Lobia बॉईल की थी, थोड़ा सा नमक डाल के हाफ़ टी स्पून सिर्फ इसमें Lobia शामिल करनी है। ये Lobia मैंने ऐड की, आप चाहे तो रेड भी ले सकते हैं, रेड के साथ भी बहुत मज़े की लगती है। मैं अमूमन रेड के साथ ही बनाती हूँ। और फिर इसे मैंने पाँच मिनट के लिए दम पे छोड़ दिया हल्की आंच पे। ये देखें ये अच्छी से कुक होने लगी। इसके बाद मैं इसमें Qasuri methi, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है, वो शामिल किया वन टीस्पून। उसके बाद एक टीस्पून यानी एक खाने का चम्मच मैंने Chaat Masala ऊपर से स्प्रिंकल किया। चाट मसाले के बाद जो इसका टेस्ट आता है ना वो बहुत मज़े का होता है, तो ज़रूर कीजिएगा, उसको स्किप मत कीजिएगा। और हरा धनिया डाल के दम पे छोड़ दिया। इसे आप Boil Rice के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, दोनों के साथ बहुत मज़े का लगता है। अगले दिन पराठों के साथ भी बहुत मज़े का लगता है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे फीडबैक देना मत भूलिएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई आने वाली रेसिपी आपको मिले। तो मेरे इंस्टा पेज को भी प्लीज़ लाइक कीजिए, it's under underscore Nida underscore Kashif. और प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह फिर मिलूँगी। अल्लाह हाफिज़।